हे गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। और मैं एक बार फिर से आप लोगों के लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सा नाश्ता। तो इसे बनाने के लिए ये मैंने ली है आधी कटोरी उड़द दाल है, आधी कटोरी चना दाल है। इन सबको मैंने रात में भिगो के रख दिया था और उसे फिर मैंने पीस लिया है। उसमें मैंने हल्दी, लहसुन और अदरक का पेस्ट मिलाया है, हरी मिर्च है और एक मीडियम साइज़ का प्याज है। और प्याज मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने इस तरीके से महीन महीन सा काट के डाल दिया था। मसालों में चाट मसाला है, रेड चिली पाउडर है और साबुत जीरा है और भुना हुआ जीरा है। तो इन सबको हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स और इससे जो ये पेस्ट बना हुआ है दाल का, इसे हमें अच्छे से काफ़ी देर तक फेंटना है। फेंटना मतलब ये है कि ताकि ये थोड़ा सा फ्लफ़ी हो जाए, ताकि जो भी हम पकौड़े बनाएँ तो अच्छे से क्रिस्पी और फूले फूले से बने। तो देखिए ये मैंने चम्मच की हेल्प से मैं इसे अच्छे से पहले मिक्स कर लूँगी सारे मसालों को, उसके बाद में हाथ की हेल्प से इसे अच्छे से फेंटूँगी। तो आपको सेम यही प्रोसीजर करना है। और वैसे तो जो भी दाल मिक्सी में पीसी जाती है उसमें ज़्यादा उसे फेंटने की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन फिर भी हमें हाथ से थोड़ा सा उसे फेंटना पड़ेगा। और फ्रेंड्स, इसमें मैं जो है दाल को भिगोना, भिगोने का प्रोसेस मैं दिखाना भूल गई थी। और एक दाल मैंने इसमें और मिलाई है, वो है बाकला की दाल। तो आप चाहें तो सिर्फ चना उड़द की दाल का भी बना सकते हैं और आप चाहें तो इसमें बाकला के भी दाल मिक्स कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। और ये मैंने लिया था कढ़ाई में तेल, ये मस्टर्ड ऑयल था, अच्छे से मेरा गर्म हो गया था तेल, तो मैंने इसमें फिर से ये इस तरीके से पकौड़े बना बना के मैंने डालने शुरू कर दिए। आप छोटे या बड़े जैसे भी चाहें वैसे पकौड़े बना के इसमें डाल सकते हैं। और इसे हमें हाई फ्लेम पे नहीं करना है, लो टू मीडियम फ्लेम पे धीरे धीरे क्रिस्प होने तक इसे फ्राई करना है। आप इन्हें सेलो फ्राई भी कर सकते हैं और आप इन्हें चाहें तो माइक्रोवेव में बिना ऑयल के भी इन्हें बना सकते हैं, स्टीम दे के भी बना सकते हैं इन्हें, और जो काफ़ी हेल्दी रहते हैं। स्टीम दे के भी जो बनाएंगे उसमें भी सेम टेस्ट आएगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और ये देखिए पकौड़े हमारे एक तरफ से जो है अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके थे। तो चलिए हम इसे निकाल लेते हैं। और आप देख सकते हैं कितने क्रिस्पी और करारे देखने से ही लग रहे हैं। और आप लोग फ्रेंड्स एक बार ज़रूर ये recipe ट्राई करिएगा। ये बच्चों के लिए, आप में के घर के सभी मेंबर के लिए बहुत ही हेल्दी recipe है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी है। और आप जो पकौड़े, बेसन के पकौड़े, आलू के पकौड़े जो भी खाते हैं वो सारे पकौड़े इसके आगे खाना भूल जाएंगे। इसे आप हरी चटनी, लाल चटनी या सॉस के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं और खा सकते हैं।
तो ये देखिए मैंने दूसरा बैच भी डाल दिया है कढ़ाई में, फटाफट से मैं इसे भी बना लूँगी और उसके बाद मैं आपको दिखाऊँगी इसे तोड़ के अंदर से भी कितने क्रिस्पी लगते हैं। तो ये देखिए हमारे पकौड़े ये भी बन के रेडी हो चुके हैं और हम इन्हें एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। देखें, देखने में कितने यमी से क्रिस्पी लग रहे हैं। तो चलिए मैं इसे थोड़ा सा आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए अंदर से कितने सॉफ्ट और फूले फूले से लग रहे हैं। तो आप अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड सब्सक्राइब करिएगा। Thank you thank you so much.